जी हाँ, हेलो नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके ही अपने हरियाणा मौसम समाचार के इस ताज़ा अपडेट में। यहाँ आज हम आपके लिए एक बार फिर से लेकर के आ गए हैं हरियाणा मौसम समाचार। अगर आप हरियाणा के किसी भी ज़िले से इस वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो पर एक प्यारा सा लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर जरूर करें। अगर आप हरियाणा ज़िले की मौसम की ताज़ा खबर पाना चाहते हैं तो प्लीज़ इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिले। जी हाँ, हम आपको बता दें हरियाणा में 24 घंटे में 4 डिग्री गिरा तापमान, सुबह पड़ रही है हल्की धुंध, कल से दिन में बादल छाने के आसार, ठंड बढ़ेगी। जी हाँ, खबर को जानेंगे विस्तार से। अगर आप हरियाणा से हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में अपने ज़िले का नाम अवश्य लिखें। जी हाँ, हरियाणा के मौसम में लगातार बदलाव हो रहा है। हल्की धुंध और हवाओं के चलने से सुबह के समय ठंड का एहसास हो रहा है, जबकि धूप निकलने के कारण दिन में हल्की गर्मी महसूस हो रही है। चार दिन पहले हुई बारिश से सूबे में अधिकतम तापमान में हल्की गिरावट दर्ज की गई है। पहले अधिकतम तापमान 30 डिग्री के आसपास तक पहुंच गया, मगर पहाड़ों की बर्फबारी और मैदानी इलाकों में बारिश से 4 डिग्री की गिरावट के साथ यह 26 डिग्री के आसपास पहुंच गया है। वहीं कुछ ऐसे जिले जिले ऐसे हैं जहां की रातें अभी भी सर्द बनी हुई हैं। इनमें सिरसा, नारनौल जिले शामिल हैं। वहीं कल से दिन में अधिकांश जिलों में बादल छाए रहने के आसार हैं। इससे दिन के तापमान में गिरावट दर्ज की जाएगी। वहीं हम आपको बता दें, मौसम विशेषज्ञों का कहना है कि लगातार दिन में बढ़ रही सूरज की तपिश के कारण अभी सर्दी से राहत नहीं मिलने वाली है। अभी सर्दी को आने में वक्त लगेगा। वहीं मौसम विभाग का कहना है कि पहाड़ों में लगातार बारिश और बर्फबारी को बर्फबारी हो रही है, जिसका असर मैदानी इलाकों में पड़ना ही तय है। मौसम विभाग का कहना है कि सूबे में 25 और 26 फरवरी को मौसम में बदलाव देखने को मिल सकता है। 27 फरवरी को भी यही हाल बने रहने की संभावना है। हरियाणा में ओलावृष्टि से फसलों को नुकसान हुआ है, मगर बारिश फसलों के लिए फायदेमंद रहेगी। मौसम में बदलाव के साथ ही शनिवार यानी आज मौसम साफ रहेगा। वहीं मौसम में नमी होने के कारण शुक्रवार सुबह से धुंध छाई हुई है। सुबह आठ बजे के बाद धूप खिलने से वह धुंध भी छट गई है। मौसम में बदलाव के चलते अधिकतम तापमान में दो से चार डिग्री तक गिरावट दर्ज की गई है। नारनौल का न्यूनतम तापमान तीस दशमलव चार डिग्री तथा पहुंच गया तथा मगर शुक्रवार को तापमान छब्बीस डिग्री दर्ज किया गया था। जी हाँ, ये थी हरियाणा से जुड़ी हुई मौसम की ताज़ा अपडेट। मिलते हैं आप सभी को अगले वीडियो में, तब तक इस यूट्यूब चैनल के साथ लगातार जुड़े रहिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिले। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।